दोस्तों 10 मई को pf ऑफिस ने एक Update किया था जिसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी थी और ये एक बहुत ही बड़ा Update था। इस वीडियो में हम के अंदर जो हमने बात करी थी उस चीज़ को लाइव प्रूव करके दिखाएंगे। लाइव आप यहाँ अकाउंट के अंदर देख सकते हैं कि हम यहाँ पे जहाँ चेक लगाने के लिए जा रहे हैं तो हमें यहाँ पे चेक लगाने का ऑप्शन नहीं दिया जा रहा है। ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकली आज दिखाऊंगा। छः दिन हो गए हैं इस Update को आने हुए। अब मैं आपको ये दिखाता हूँ कि क्या आज के टाइम पे ये Update आ रहा है और आप मुझे बताइएगा कि क्या आपके अकाउंट में भी ये Update आया है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सागर है, मैं pf consultant हूं और ये pf का बेस्ट चैनल है क्योंकि यहाँ जो मैं आपको बताता हूँ ये काम मैं करता हूँ, मैं काम करता हूँ इसलिए आपको बेहतर जानकारी दे पाता हूँ। ठीक है, मैं आपको यहाँ जो दिखा रहा हूँ इसे मैं जीरो से समझाऊंगा। जीरो से समझने के लिए आप समझिएगा कि जब भी आपको अपना pf निकालना होता है तो आपको वहां पे अपना चेक वगैरह लगाना होता है। जब आप चेक लगाते हैं तो चेक के अंदर कुछ कमियां हो सकती हैं, या आप जब पासबुक लगाते हैं तो पासबुक के अंदर कुछ कमियां हो सकती हैं, जिसकी वजह से हजारों नहीं लाखों pf के फॉर्म्स हर साल रिजेक्ट किए जाते थे। इस परेशानी को सॉल्व करते हुए pf ऑफिस ने 10 मई को यहाँ पे ये कहा कि अब हम आपका ना तो चेक लेंगे ना ही हम आपसे आपकी पासबुक मांगेंगे। अब ऐसा क्यों हुआ, फिर आप बैंक कैसे वेरीफाई करोगे? तो बैंक वेरीफाई के लिए इन्होंने कहा कि अब हमने जो पहले सिस्टम बना रखा था उसमें बदलाव कर दिया है। अब हमारा बैंक जो है वो सबसे पहले आपके बैंक से वेरीफाई होता है, फिर एम्प्लॉयर वेरीफाई करता है। तो अब आपके बैंक के गलत होने का चांस नहीं है, इसलिए अब हमें पूरा भरोसा है कि अब आपका जो है यहाँ पे ये चीज़ हो चुकी है, तो अब हम आप पे शक नहीं करेंगे। आपका जो भी बैंक अकाउंट लिंक होगा उसमें हम आपके पैसे डाल देंगे। ये चीज़ आप कैसे देखेंगे, देखिए हम आ गए हैं होम पे। होम पे आने के बाद ऑनलाइन सर्विस पे आ गए, क्लेम पे आ गए। क्लेम पे आने के बाद हम यहाँ पे अकाउंट नंबर एंटर करते हैं, वेरीफाई करते हैं, यस करते हैं, नीचे चल के प्रोसीड करते हैं। प्रोसीड करने के बाद ये वेरिफिकेशन हो रही है। वेरिफिकेशन होने के बाद देखिए इस टाइम पे एरर आ रहा है, कोई इशू नहीं है, इसे रिफ्रेश करेंगे ये चल जाएगा। तो नॉर्मल सा प्रोसेस है। जब मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको दिखाया था तो वहाँ क्लियर कट मैंने आपको दिखा रखा है कि आपके चेक लगाने के लिए नहीं कहा जा रहा है, ना ही आपके पासबुक लगाने के लिए कहा जा रहा है। तो 10 दिन हुए हैं, अभी यहाँ पे सभी अकाउंट्स के अंदर ये प्रोसेस नहीं आया है, लेकिन जल्दी ही ये सभी अकाउंट्स के अंदर आ जाएगा। तो अगर आज के टाइम पे आपको ये चेक लगाने का ऑप्शन आ रहा है तो आप चेक लगा दीजिए, जैसे पहले लगाते थे वैसे आज लगा दीजिए। बाकी हो सकता है इसे एक महीने का टाइम लग जाए, इस जो नया सिस्टम है इसको इनरोल होने में, इसको इम्प्लीमेंट होने में एक महीने तक का टाइम लग सकता है। तो आपको ये Update कैसा लगा है ज़रूर मुझे कमेंट में बताएं। मेरे लिए ये बहुत अच्छा Update है। मैंने अपने 10 तारीख वाली वीडियो में बताया था कि यार मेरे को नहीं लगता कि इससे किसी को भी नुकसान हो सकता है, लेकिन एक ऐसा अजूबा केस मेरे को आया है सामने जिसमें नुकसान हुआ है। वो नुकसान क्या हुआ है? वो नुकसान ये हुआ है कि आप समझते हैं कि जो आपका चेक होता है ना, जो आपका फॉर्म होता है वहाँ पे कहीं पे भी कुछ भी लगाने की जगह नहीं होती है, बस एक जगह होती है जहाँ पे आप अपना चेक लगा सकते हैं। तो अब क्या हो रहा है, अगर हमें कोई भी बात अपनी कहनी होती थी pf अधिकारी को, तो हम क्या करते थे, हम अपने चेक के नीचे लिख देते थे, हम अपने चेक के नीचे उस चीज़ को लिख देते थे, pf अधिकारी उस नोट को पढ़ के उस हिसाब से एक्शन ले लेता था। लेकिन अब अगर आप चेक लगाने का ऑप्शन ही हटा रहे हैं तो अब आपके पास कहीं पे भी फॉर्म में कुछ भी अपनी बात कह पाने का ऑप्शन नहीं है। ऐसे में अगर आपके फॉर्म में कुछ मिस्टेक हो रही है, जैसे मान लीजिए आप आ, वो आपका एक बार सेटल हो गया, वापस से आप अपना फॉर्म भरे हैं, आप उसे कहना चाहते हैं कि भाई मेरे उसमें पैसे पड़े हुए हैं, आप उसे देख लीजिए, तो अब आपके पास वो ऑप्शन नहीं रहा। अब आपको जो है सिर्फ और सिर्फ ये भगवान भरोसे चलना पड़ेगा कि अधिकारी आपके मन की बात समझ जाए और आपका काम हो जाए। तो यहाँ पे 99% लोगों को फ़ायदा होने वाला है, 1% लोग जो एक्सेप्शनल केस है उनको नुकसान होने वाला है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप ये 99% लोगों में होंगे और आपको इससे फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।